Hello friends, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel CGPSC e-pathshala में। आज आप लोगों के लिए एक नया PDF upload कर दिया गया है लोक प्रशासन का, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का PDF upload कर दिया गया है। ध्यान दीजिएगा, ये जो PDF है ये किसी प्रकार का नोट्स नहीं है। इस बार मैंने किसी प्रकार का इसमें नोट्स अटैच नहीं किया है। इसमें आपका 100-150 क्वेश्चन का एक सेट प्रोवाइड किया गया है, प्रैक्टिस सेट है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न या MCQ type question का एक सेट दिया है मैंने। 100 से 150 क्वेश्चन है इसमें। तो देखिए, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऐसा सब्जेक्ट है जिसे नोट्स के थ्रू नहीं समझाया जा सकता। कितने भी इजी मेथड से उसका नोट्स क्यों ना बना लूँ, लेकिन आप लोगों के समझ में नहीं आएगा। यदि आप पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ भी रहे होंगे तो आप उसमें देखे होंगे कि उसमें बहुत सारे थिंकर्स की विचारधाराएं दी गई है, ठीक, जो कि केवल रट्टा मारने का ही एक टॉपिक है वो। तो उस पर मैं किसी प्रकार का नोट्स आप लोगों को प्रोवाइड नहीं करा रहा हूँ। 150 क्वेश्चन का सेट है, 100 से 150 क्वेश्चन का सेट है वो। जिस किसी को प्रैक्टिस सेट चाहिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन के पहले कमेंट पे, फेसबुक पे जो टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दिया गया है, वहाँ से जाके ले सकते हैं। इसके अलावा ये जो आपका पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का जो मैंने प्रैक्टिस सेट डाला है वो आपका जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है, मतलब हमारे छत्तीसगढ़ में तो लोक प्रशासन से आपके क्वेश्चन नहीं आते हैं। छत्तीसगढ़ में जुडिशरी एग्जाम जो आपके लॉ के जो एग्जाम होते हैं, जैसे सिविल जज के एग्जाम है, उसमें थोड़े बहुत प्रश्न आते हैं आपके पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से MCQ type question. इसके अलावा आपका राजस्थान के जो स्टेट सर्विस एग्जाम होते हैं वहाँ से उठाए गए हैं, आपके MP के स्टेट सर्विस एग्जाम से उठाए गए हैं, महाराष्ट्र के स्टेट सर्विस एग्जाम से उठाए गए हैं। ये प्रैक्टिस सेट केवल आपको ये बताने के लिए है कि लोक प्रशासन से, देखिए लोक प्रशासन नया सब्जेक्ट है, हमको लोक प्रशासन आदत है थ्योरी पढ़ने का, जो कि आपका मेन्स का सिलेबस है करके हम लोक प्रशासन को एज अ थ्योरी सब्जेक्ट पढ़ते आ रहे हैं। लेकिन इसमें किस प्रकार से आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी वस्तुनिष्ठ प्रश्न किस प्रकार से पूछे जाते हैं, इसे समझने के लिए आपको ये प्रैक्टिस सेट दिया जा रहा है, ठीक। दूसरा चीज, बहुत से हमारे सब्सक्राइबर के कमेंट आए कि उन लोग क्या है काफ़ी पहले से बहुत से बुक परचेस कर चुके हैं, तो उनका ये कहना है कि जो मैंने PDF provide कराया है, मैंने आपको कहा था कि मैं जो भी PDF आप लोगों को प्रोवाइड करा रहा हूँ उसके हर एक टॉपिक के साथ उसके एंड में मैं थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस सेट भी प्रोवाइड करा रहा था। तो कुछ सब्सक्राइबर के कमेंट आए थे जिसमें उनका ये कहना था कि हमें नोट्स तो नहीं, लेकिन हर एक टॉपिक का जो प्रैक्टिस सेट जो मैंने PDF में प्रोवाइड कराया है उसका प्रैक्टिस सेट का एक ठोक मर्ज करके उसका भी PDF provide कराया जाए, ठीक। तो एक PDF और अपलोड किया गया है जिसमें आपका छत्तीसगढ़ भू राजस्व संहिता, आपका सूचना का अधिकार अधिनियम, संपत्ति अंतरण अधिनियम, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, ये सारे के सारे जो PDF दिए गए थे, नोट्स दिए गए थे, उसमें जो प्रैक्टिस सेट थे तो सारे प्रैक्टिस सेट को मर्ज करके एक अलग से प्रैक्टिस सेट बना दिया गया है। तो जिस किसी को प्रैक्टिस सेट चाहिए वो ले सकता है। ध्यान दीजिएगा, जो पहले से नोट्स ले चुके हैं, हैंड रिटन नोट्स जो पहले से ले चुके हैं, वे इसे जा करके दोबारा परचेस करने का कोशिश मत कीजिएगा। ऑलरेडी आप लोग के पास जो नोट्स है उस नोट्स के एंड में आपके प्रैक्टिस सेट मौजूद है। ये उन लोगों के लिए है जिन्होंने नोट्स नहीं लिया है, केवल जिन्हें प्रैक्टिस सेट की ज़रूरत है। तो दोबारा इसे परचेस करने की कोशिश मत कीजिएगा, आप लोग के पास ऑलरेडी पहले से ही है। ठीक, तो चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है भारतीय दंड संहिता 1860, indian penal code 1816। ठीक, देखिए आज का जो ये टॉपिक मैं आज जो चालू करने वाला हूँ, थोड़ा बहुत बड़ा टॉपिक है ये, थोड़ा नहीं काफ़ी बड़ा टॉपिक है। इसमें 23 अध्याय 511, समझ रहे हैं, 511 के आसपास आपके धाराएं हैं, तो काफ़ी समय लगेगा इसको ख़त्म करने के लिए। कोशिश करूँगा कि अभी रेगुलर बेसिस पे आपका थोड़ा वीडियो अपलोड करने का थोड़ा ट्राई करूँगा। तो कुछ हम इंपॉर्टेंट चैप्टर, इंपॉर्टेंट अध्याय को ही इसमें कवर करेंगे। ठीक, चलिए शुरू करते हैं। देखिए भारतीय दंड संहिता, भारतीय दंड संहिता indian penal code 1816, year याद रखिएगा 1860। ठीक, इसमें 23 अध्याय 511 धाराएं हैं, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। indian penal code भारतीय दंड संहिता में आपके 23 अध्याय, भारतीय दंड संहिता आपके 511 धाराओं का है जो कि 23 अध्यायों में बटा हुआ है। ठीक, नेक्स्ट, ये जो आपका indian penal code भारतीय दंड संहिता है, इसे तैयार किसने किया है, इसके प्रारूपकर्ता कौन है, यानी इसमें जो आपके इतने सारे आपके नियम अधिनियम उपबंध दिए हैं, इसे तैयार किसके द्वारा किया गया है, तो इसके जो प्रारूपकर्ता है वो है आपके मैकाले। हिस्ट्री में पढ़े होंगे मैकाले कौन है। मैकाले जो है, देखिए मैकाले का हमारे भारत में बहुत ज़्यादा योगदान रहा है। जैसे आप यदि पढ़े होंगे विलियम बेंटिक, विलियम बेंटिक के समय जब आपका सती प्रथा उन्मूलन लाया गया था, उसके अलावा पाश्चात्य शिक्षा के लिए भी इनका काफ़ी योगदान है। पाश्चात्य शिक्षा के लिए, आपका सती प्रथा उन्मूलन के लिए, ये कब का समय, विलियम बेंटिक का समय, लगभग 1828 से लेकर के 1835 के कार्यकाल था आपका विलियम बेंटिक का, उस समय भी ये मैकाले थे। उसके बाद आपका 1860 के आसपास, 1860 के समय भारत में वायसराय कौन थे, वायसराय थे आपके लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग के समय भी आपके मैकाले मौजूद थे। इन्हीं मैकाले ने आपका इसका प्रारूप बनाया है, मतलब भारतीय दंड संहिता को बनाने वाले यही है। याद रखिएगा ये जो आपका मैकाले है, मैकाले ये भारत के प्रथम विधि आयोग के अध्यक्ष है। भारत के प्रथम विधि आयोग के अध्यक्ष कौन है, मैकाले। ये जो आपका प्रथम विधि आयोग है ये आपका विलियम बेंटिक के समय बना था। ये जो प्रथम विधि आयोग है 1828 से लेकर के 1835 के आसपास का जो कार्यकाल था विलियम बेंटिक का, ठीक, तो उसी समय लगभग आपका 1835 के आसपास ही आपका ये भारत का प्रथम विधि आयोग का गठन किया गया था। ये विधि आयोग का गठन इसी के लिए किया गया था। तो आपके मैकाले की अध्यक्षता में आपके प्रथम विधि आयोग का गठन किया गया था तथा मैकाले ने ही इस भारतीय दंड संहिता का प्रारूप तैयार किया। तो जब आपका 1860 में, याद रखिएगा 1860 में जब भारतीय दंड संहिता जब अस्तित्व में आया था तो उस समय भारत का वायसराय कौन था, वो था आपका कैनिंग। ठीक, ये लागू कब हुआ? अखिल भारतीय स्तर पर यह लागू हुआ था आपका 1 जनवरी 1860 को। 1 जनवरी 1860 को लॉर्ड लॉर्ड कैनिंग के कार्यकाल में, वायसराय लॉर्ड कैनिंग के कार्यकाल में 1 जनवरी 1860 को यह अखिल भारतीय स्तर पर यह लागू हुआ था। इसके प्रारूप करता थे आपके मैकाले। ठीक, विस्तार, इसका विस्तार संपूर्ण भारत में है, इसका विस्तार संपूर्ण भारत में है, J&K यानी जम्मू कश्मीर को छोड़कर। आप सभी को मालूम है कि जम्मू कश्मीर का अपना सेपरेट संविधान है। विलय पत्र के माध्यम से जम्मू कश्मीर भारत का भारत में विलय हुआ था। इस कारण बहुत से भारत के आपके संहिता हो गए, नियम अधिनियम कानून हो गए, वो आपके जम्मू कश्मीर पर लागू नहीं होते। तो उसी में से एक है आपका भारतीय दंड संहिता, जिसके उपबंध आपके जम्मू कश्मीर में लागू नहीं होते। ठीक, अब देखिए नेक्स्ट है आपका अध्याय 1 चैप्टर 1, जिसमें बताया गया है आपका प्रारंभिक सेक्शन 1 यानी धारा 1 से 5 तक कवर करता है। देखिए धारा 1 जिसमें इसके संक्षिप्त नाम और विस्तार के बारे में बताया है। संक्षिप्त नाम मतलब इसका पूरा नाम क्या है, इसका पूरा नाम है आपका भारतीय दंड संहिता 1860, indian penal code 1860। इसका विस्तार कहाँ है? विस्तार वही संपूर्ण भारत में इसका विस्तार है, केवल जम्मू और कश्मीर को छोड़कर। ठीक, नेक्स्ट धारा 2 इंपॉर्टेंट है, धारा 2 और ये धारा 3, 4 समझिएगा क्या बोलता है, भारत के भीतर किए गए अपराधों का दंड। धारा 2 क्या बोलता है, भारत के भीतर किए गए अपराधों का दंड। भारत के भीतर किए गए अपराधों का दंड मतलब जो भारत का जो भौगोलिक क्षेत्रफल है, भारत की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, भारत की जो सीमा है, उस सीमा के भीतर यदि कोई अपराध करता है तो उसे कौन सा दंड दिया जाएगा, उसके लिए किस दंड का प्रावधान है, उसके बारे में बताया गया है। यानी भारत के भीतर किए गए अपराधों के दंड के बारे में बताया गया है। याद रखिएगा ये जो आपका भारत के भीतर किए गए अपराधों का दंड मतलब भारत के भीतर भारतीय भी होंगे, विदेशी भी होंगे, यानी कोई दूसरे देश का नागरिक भी यदि भारत की सीमा के भीतर आकर के कोई ऐसे नियम का उल्लंघन करता है जो कि भारत में एक प्रकार का अपराध है, तो उसके लिए भी उसे दंड दिया जाएगा इस indian penal code के अंतर्गत, भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत। भारतीय सीमा के भीतर भारत के नागरिकों के साथ साथ विदेशियों को भी दंड देने का प्रावधान है, याद रखिएगा। तो धारा 2 बोलता है भारत के भीतर किए गए अपराधों का दंड जो कि भारतीय प्लस विदेशी दोनों पर इंप्लीमेंट होगा। ठीक, नेक्स्ट धारा 3 और 4, धारा 3 और 4 में बताया गया है आपका भारत की सीमा के बाहर किए गए अपराधों के लिए। देखिए धारा 3 और 4 एक साथ है। धारा 3 जो कि स्पेशली डील करता है आपके भारत की सीमा के बाहर किए गए अपराधों के लिए, और धारा 4 जो है इसी धारा 3 का एक प्रकार का जो उसका क्षेत्राधिकार है उसका विस्तार है वो। ठीक, देखिए समझिएगा क्या बोलता है, भारत की सीमा के बाहर किए गए अपराधों के लिए भारत की सीमा के भीतर विधि अनुसार जो दंड का प्रावधान होगा वही दंड उस पर लागू होगा। मतलब जैसे कोई समझ लीजिए भारत की सीमा के क्या बोल रहा है, भारत के सीमा के बाहर किए गए अपराधों के लिए, यानी कोई भारतीय व्यक्ति यदि वह भारत का नागरिक है लेकिन वो भारत की सीमा के भीतर, भारत के भौगोलिक क्षेत्रफल के अंदर अपराध न करके किसी दूसरे स्थान पर अपराध करता है, किसी दूसरे स्थान पर मतलब किसी दूसरे अदर कंट्रीज में यानी किसी दूसरे देश में जाके यदि कोई अपराध करता है, तो उस कंडीशन में भी क्या होगा कि भारत की सीमा के भीतर जो आपके ये अधिनियम बने हुए हैं, भारतीय दंड संहिता के जो उपबंध बने हुए हैं, उसके अनुसार भी उसे दंड दिए जाने का प्रावधान है। देखिए क्या होता है कि यदि मान लीजिए भारत का कोई नागरिक यदि अमेरिका में यदि कोई अपराध करता है, ठीक, तो होता क्या है एक्चुअली में, यदि हमारे देश का नागरिक यदि अमेरिका में जाकर कोई अपराध करता है तो उसे अमेरिका ही सजा देगा। लेकिन क्या होता है कई बार कि यदि मान लीजिए अमेरिका ने उसे भारत को सौंप दिया कि आपका ये व्यक्ति है, उसे उसने ऐसा ऐसा अपराध किया है और उसने ऐसा बोल करके भारत को सौंप दिया, तो उसने जो भी अपराध किया है तो उस अपराध के अनुसार यदि वो दो देश उसे भारत को सौंपता है तो भारत में लाए जाने के बाद भी उस पर वो इस अधिनियम के दंड उस पर लागू होंगे, ये बताया गया है। ठीक, अब देखिए ये धारा 4 का जो विस्तार है वो क्या है, भारतीयों के द्वारा और राष्ट्रीयकृत पोत और विमान। देखिए ये धारा 4 का मतलब धारा 3 का ये एक्सटेंशन है। अगर कोई भारतीय नागरिक, यही है, देखिए जो मैंने आपको बताया था इसमें वही है, भारतीयों के द्वारा यानी भारतीय नागरिक के द्वारा भारत की सीमा के बाहर यदि कोई अपराध किया जाता है, देखिए मैं 10 बार समझा रहा हूं, यदि कोई व्यक्ति देश के सीमा के बाहर, भारत की सीमा के बाहर किसी दूसरे देश में जाकर अपराध करता है तो उस पर उस देश के आपके जो नियम अधिनियम उपबंध है यानी अपराध के लिए जो सजा है वो उस देश के हिसाब से लागू होगा। लेकिन यदि वह देश जैसे अमेरिका, वो देश अगर उस व्यक्ति को भारत को हैंड ओवर कर देता है, भारत को सौंप देता है कि आपके इस इस नागरिक ने यहां आकर के ये अपराध किया है करके, तो उस कंडीशन पर भारत में लाए जाने की स्थिति में उस पर भी इस आपके ipc act, ठीक, भारतीय दंड संहिता के अधिनियम उस पर लागू होंगे, उसके उपबंध लागू होंगे। मैं बार बार अधिनियम बोल दे रहा हूं, उपबंध लागू होंगे। ठीक, ये कोड है, ये अधिनियम नहीं है, ये कोड है। ठीक, अब देखिए सेकंड क्या बोला है, रजिस्ट्रीकृत पोत और विमान। रजिस्ट्रीकृत पोत और विमान मतलब भारत में जो रजिस्टर्ड आपके जो शिप है, शिप और दूसरा आपका विमान यानी जेट हो गए, आपके एरोप्लेन्स हो गए। तो देखिए जो आपके शिप है आप सभी को मालूम होगा कमर्शियल पर्पस से, और आपका जैसे हमारे जो नेवी की जो शिप है वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ट्रैवल करते हैं, बहुत दूर दूर मतलब दूसरे देशों की सीमा में वो प्रवेश करते हैं। वैसे ही विमान यदि देखें तो हमारे जो फाइटर प्लेन है वो हो गए, या इसके अलावा जो कमर्शियल प्लेन है एयर इंडिया, तो ये भी जो है आपके सभी, आप सभी को मालूम है अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट से अलग अलग देशों के लिए उड़ानें भरी जाती है। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि ये जो विमान है और ये जो पोत है, तो ये जो विमान की जो सीमा होती है, यानी विमान, देखिए आपको एक बेसिक नॉलेज के लिए बता दे रहा हूं कि मान लीजिए यदि भारत में कोई आपका रजिस्टर्ड यदि कोई एरोप्लेन है, भले वो प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो, भारत में यदि कोई रजिस्टर्ड एरोप्लेन है, यदि वो अमेरिका में जाकर के लैंड करता है तो बिना पायलट के परमिशन के कोई भी उस एरोप्लेन के अंतर्गत प्रवेश नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि भले वो जो प्लेन लैंड हुआ है वो अमेरिका के सीमा में लैंड हुआ है, लेकिन जो वो एरोप्लेन है वो एरोप्लेन भारत की सीमा कहलाएगा। देखिए, जो एरोप्लेन है वो भारत की सीमा कहलाएगा। क्यों? क्योंकि वो रजिस्टर्ड भारत में है। तो वही बताया गया है कि अगर जैसे कोई रजिस्ट्रीकृत पोत या विमान है, ठीक, रजिस्ट्रीकृत पोत या विमान है, यदि वो कोई दूसरे देश में जाकर के भी यदि इसके द्वारा कोई क्राइम किया जाता है तो उस कंडीशन में भी आपके जो उसके जो अपराध होंगे उसके लिए दंड दिए जाने का प्रावधान भी ipc के अंतर्गत है। ठीक, मतलब मान लीजिए अगर एक आपका एयर इंडिया का एक प्लेन 100 यात्रियों को लेकर के उड़ान भरता है और वो अमेरिका की सीमा में प्रवेश कर जाता है, लेकिन क्या हो रहा है कि यदि वो 100 यात्रियों के प्लेन में कोई एक यात्री कुछ ऐसा अपराध कर देता है प्लेन में ही यदि कोई ऐसा अपराध कर देता है, वो भले वो भारत का नागरिक है, क्या होता है कि एक देश की सीमा छोड़ के दूसरे देश में जाने के लिए, फॉर एग्जाम्पल जैसे हम नीरव मोदी और विजय माल्या का लिए, तो ये क्या है, भारत में ये अपराध करने का दूसरे देश में चले गए हैं। इंडिया का जो गवर्नमेंट है वो उन पर किसी प्रकार का एक्शन नहीं ले सकता। क्यों? क्योंकि वो दूसरे देश की सीमा में है। ठीक, तो वैसा ही केस है, यदि ये प्लेन, अगर कोई ये प्लेन भारत से उड़ान भरता है, भारत में रजिस्ट्रीकृत है और उस प्लेन में यदि कोई व्यक्ति ऐसा कोई अपराध करता है तो उस कंडीशन पे भले वो अमेरिका की सीमा पे लैंड कर गया, लेकिन अपराध कहाँ पर हुआ है? अपराध हुआ है आपके एरोप्लेन में। एरोप्लेन कहाँ पर रजिस्ट्रीकृत है? इंडिया पे। तो उस कंडीशन पे उस पर जो भी आपके उसको दंड का प्रावधान है वो indian penal code के अंतर्गत होगा, क्योंकि जो आपका एरोप्लेन है भारत में रजिस्ट्रीकृत है तो वो जो एरोप्लेन की जो सीमा है वो आपके भारत के अंतर्गत काउंट होगी। यही बताया गया है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, बेसिक फैक्ट है। ठीक, देखिए अब नेक्स्ट है आपका धारा 5। धारा 5 में बताया गया है कुछ विधियों जो इस अधिनियम के प्रभाव से बाहर है, मतलब कुछ ऐसे प्रोविजन है जिसे इस आपके इस संहिता के जो नियम अधिनियम उपबंध है उससे बाहर रखा गया है। जैसे आप सभी को मालूम होगा कि भारतीय जो सेवा है, जैसे आपके सैनिक का पोस्ट हो गया, आपका नौसेना सैनिक हो गए, वायुसेना सैनिक हो गए, ठीक, तो इनका जो पोस्ट बना हुआ है, तो यदि इनके द्वारा कोई अपराध किया जाता है तो उस कंडीशन पर उन पर इस भारतीय दंड संहिता 1807 indian penal code 1860 इसके किसी भी उपबंध उन पर लागू नहीं होंगे। आप सभी को मालूम है कि कोई भी सैनिक है, वायुसेना में है या नौसेना में है, उन पर यदि कोई उनके द्वारा कोई क्राइम किया जाता है तो उनका आपका वो कोर्ट मार्शल कर दिया जाता है। ठीक, उनका खुद का अपना सेपरेट एक प्रोविजन रहता है कि यदि उनके द्वारा कोई अपराध किया जाएगा तो उनके लिए अपराध के हिसाब से उनका दंड पर्टिकुलर आपके वायुसेना के पास, आपके थल सेना का अलग है, जल सेना का अलग है, वायुसेना का अलग है, उन पर इन ipc के जो आपके उपबंध है उन पर लागू नहीं होंगे, उनमें कोर्ट मार्शल या मार्शल लॉ लगता है। ठीक, तो वही बताया गया है कि कुछ विधियां जो इस अधिनियम के प्रभाव क्षेत्र से बाहर रखी गई है। तो ऐसे दो चार और एग्जाम्पल है, उसे आप देख सकते हैं। बस एक बेसिक फैक्ट याद रखिएगा, मार्शल लॉ जिसमें आपके जो कोई भी सैनिक है उनके द्वारा किए गए अपराध इस ipc कोड के अंतर्गत कवर नहीं होते हैं। ठीक, नेक्स्ट अध्याय 2 जिसमें साधारण स्पष्टीकरण बताया गया है, सेक्शन 6 से लेकर सेक्शन 52 तक। देखिए मैं इसको बता नहीं रहा हूं, मैंने जैसे कहा बहुत बड़ा है, कम समय है, कवर बहुत कुछ करना है अभी हमको, तो ये जो साधारण स्पष्टीकरण है इसको मैंने कवर नहीं करा रहा हूं। इसमें बेसिक आपकी परिभाषाएं दी गई है, जैसे बताया गया लिंग, लिंग के अंतर्गत किन्हें शामिल किया जाएगा, धारा 10 जिसमें आपके पुरुष और महिला के बारे में बताया गया है। उसके अलावा आपका इसमें न्यायालय किसे कहा जाएगा, न्यायाधीश किसे कहा जाएगा, लोक सेवक किसे कहा जाएगा, पर्टिकुलर सबका अलग अलग डेफिनेशन इसमें दिया गया है। पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं, इसे मैं फिलहाल कवर नहीं करा रहा हूं। ठीक, देखिए नेक्स्ट है आपका अध्याय 3। अध्याय 3 जिसमें आपके दंडों के विषय के बारे में बताया गया है, सेक्शन 53 से लेकर के 75, यानी किस किस प्रकार के दंड दिए जाएंगे। यदि indian penal code के अंतर्गत यदि कोई अपराधी किसी प्रकार का अपराध करता है तो उस कंडीशन पे उसे किस प्रकार के दंड दिए जाने का इसमें प्रावधान है। देखिए सेक्शन 53 जिसमें बताया गया है अपराधी इस संहिता के अधीन दंडों से दंडनीय होगा, मतलब किस प्रकार के दंडों से दंडनीय होगा ये बताया गया है। देखिए इसमें कुल 6 प्रकार के दंडों के बारे में बताया गया है। एक है मृत्यु, दूसरा है आजीवन कारावास, तीसरा एक और है, लेकिन याद रखिएगा जो तीसरे नंबर का दंड है उसे निरस्त कर दिया गया है, हटा दिया गया है। देखिए बना कब से है ये Indian penal code? Indian penal code बना है आपका 1860 से बना है। अभी वर्तमान में देखिए भारत आज़ाद हुआ 1947, उसके बाद अभी वर्तमान में आते तक इसके बहुत से जो आपकी धाराएं हैं उसे निरस्त कर दिया गया है। ठीक, क्योंकि इसमें बहुत से जो आपके सेक्शन है, मतलब बहुत से आपकी जो धाराएं हैं उस पर आपका ब्रिटिश प्रभाव में था। ठीक, तो कुछ जो है आपके कोड या कुछ जो दंड है वो आपके ब्रिटिश के अनुसार थे। केवल मैं ये दंड की बात नहीं कर रहा हूँ, आगे और भी बहुत से सेक्शन है, यदि आप ऑथेंटिक सोर्स से पढ़ रहे होंगे तो बहुत से ऐसे सेक्शन है जिसे निरस्त कर दिया गया है। ठीक, तो याद रखिएगा एक है मृत्यु, दूसरा है आपका आजीवन कारावास, तीसरा है आपका निरस्त। तीसरे नंबर में जो है निरस्त, वो उसे निरस्त कर दिया गया है। मृत्यु मतलब सिंपल मौत की सजा, आजीवन कारावास या मतलब व्यक्ति के अंतिम सांस तक उसे जेल में रखा जाता है, वही है। थर्ड निरस्त। फोर्थ नंबर पर है आपका कारावास। कारावास मतलब नॉर्मल जेल का जो सजा है, आगे पढ़ेंगे हम आगे। फिर पांचवें नंबर पर है संपत्ति संपहरण, और छठवें नंबर पर है आपका जुर्माना। जुर्माना मतलब पेनल्टी। संपत्ति संपहरण ये भी लगभग समाप्त होने के कगार पर आ चुका है, पूरी तरीके से समाप्त नहीं हुआ है। देखिए इसका एग्जैक्ट एग्जाम्पल तो नहीं बता सकता, लेकिन इससे मिलता जुलता आपको एग्जाम्पल बता देता हूँ। संपत्ति संपहरण के केस में क्या होता है, यदि कोई व्यक्ति अपराध करता है तो उस कंडीशन पर उसके प्रॉपर्टी को जब्त करके सरकार उससे वसूली कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल नीरव मोदी के केस में आप सुन ही रहे होंगे, नीरव मोदी की प्रॉपर्टी को सरकार ने अपने कब्जे पे ले लिया है, तो जो भी उसने घोटाला किया था तो उसकी प्रॉपर्टी को बेच करके उसकी पूर्ति की जा रही है। ठीक, तो वही है, एक प्रकार का एग्जाम्पल है संपत्ति संपहरण का। ठीक, देखिए अब है पहले नंबर पर है मृत्यु।
किस किस कंडीशन में या किस किस अपराध के लिए मृत्यु के सजा का प्रावधान है, मैं सारे सेक्शन कवर नहीं कर रहा हूं, कुछ इंपॉर्टेंट सेक्शन है उसे बता रहा हूं। देखिए धारा 121, धारा 121 जिसमें बताया गया है भारत के विरुद्ध युद्ध। यदि कोई व्यक्ति भारत के विरुद्ध युद्ध करता है तो उस कंडीशन पे उसे मृत्यु की सजा सुनाई जाएगी या मृत्यु का दंड दिया जाएगा। धारा 132 विद्रोह के लिए दुष्प्रेरित, यदि कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति को विद्रोह करने के लिए दुष्प्रेरित करता है, देखिए प्रेरित एक होता है मोटिवेशन और वैसे ही होता है मोटिवेशन के लिए होता है आपका अभिप्रेरित, ठीक, अभिप्रेरित या प्रेरित, तो उसका ही अपोजिट है आपका दुष्प्रेरित। मतलब कि कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति को भारत के विरुद्ध विरोध करने के लिए यदि उसे दुष्प्रेरित करता है तो उस कंडीशन पे भी उसे मृत्यु की सजा सुनाई जाएगी। धारा 194 194 मिथ्या साक्ष्य, यदि कोई व्यक्ति किसी भी प्रकार का ऐसे कोई मिथ्या साक्ष्य यानी कोई झूठा आपका साक्ष्य या एविडेंस प्रस्तुत करता है जिसके कारण किसी अन्य व्यक्ति को मृत्यु की सजा सुनाई जाती है, तो उस कंडीशन में भी जिस व्यक्ति ने मिथ्या साक्ष्य प्रस्तुत किया था उसे भी मौत की सजा होगी या मौत का दंड दिया जाएगा, मृत्यु का दंड दिया जाएगा। मतलब समझिएगा, यदि किसी एक व्यक्ति ने कोई झूठा साक्ष्य या कोई आपका झूठा एविडेंस आपका प्रस्तुत किया जिसके कारण किसी दूसरे व्यक्ति को मृत्यु की सजा हो गई, तो जिस व्यक्ति ने झूठा एविडेंस आपका प्रस्तुत किया था उसे भी मृत्यु का दंड दिया जाएगा। धारा 302 हत्या, यदि किसी व्यक्ति की कोई व्यक्ति हत्या कर देता है तो उस कंडीशन पे भी उस व्यक्ति को आपकी मृत्यु की सजा सुनाई जाएगी। धारा 305 जिसमें अवयस्क या पागल, अवयस्क मतलब 18 वर्ष से कम आयु के कोई बच्चे, पागल यानी जो मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं है, ऐसे लोगों को यदि कोई आत्महत्या करने के लिए उसे दुष्प्रेरित करता है, आत्महत्या करने के लिए उन्हें उकसाता है, तो उस कंडीशन में भी उन्हें मृत्यु की सजा दी जाएगी। धारा 376A जिसमें बलात्कार प्लस मृत्यु, यानी यदि कोई ऐसे रेप केस है जिसमें पीड़िता की मृत्यु हो जाती है तो उस कंडीशन पे भी आपका मृत्यु के दंड दिए जाने का प्रावधान है। लेकिन ध्यान दीजिएगा, बच्चन सिंह वर्सेस आपका पंजाब राज्य केस 1980, बच्चन सिंह वर्सेस पंजाब राज्य केस 1980 का ये एक प्रोविजन है, एक वाद है, जिसमें ये निर्णय लिया था सुप्रीम कोर्ट ने कि ये जो आपका मृत्युदंड है ये rarest of the rare case, यानी एकदम आपका जघन्य अपराध के लिए ही मृत्यु की सजा सुनाई जाएगी। आप देखे होंगे हमारे भारत में हर किसी आपके अपराध के लिए मृत्यु की सजा ऐसे आम नहीं है कि हर किसी अपराधी को मृत्यु की सजा दे दी जाए। एकदम जघन्य अपराध होता है, यानी rarest of the rare case में ही आपका मृत्यु की सजा सुनाई जाएगी। ठीक, देखिए नेक्स्ट है आपका दंडादेश लघुकरण। दंडादेश लघुकरण मतलब जो उसे दंड दिए गए, किसी अपराधी को यदि दंड दिए गए हैं तो उसके दंड को कुछ मात्रा तक कम किया जा सकता है, उसे जो दंड दिया गया है उसके दंड को कुछ मात्रा तक कम किया जा सकता है। देखिए सेक्शन नंबर 54, देखिए सेक्शन नंबर 53 में किस किस प्रकार के दंड दिए जाएंगे वो बताया गया है। अब हम आगे डील करेंगे कि उसमें किस किस प्रकार की थोड़ी बहुत मात्रा में जो उसमें छूट प्रदान की गई है या उसका थोड़ा जो आपका डिटेल है उसको देख रहे हैं हम। तो जैसे आपका दंडादेश लघुकरण है तो उस कंडीशन में देखिएगा धारा आपका 54 सेक्शन 54, जिसमें समुचित सरकार मृत्यु दंड को लघुकृत कर सकती है। समुचित सरकार का मतलब क्या है? समुचित सरकार मतलब केंद्र सरकार या राज्य सरकार। यदि कोई केस आपके केंद्र सरकार के अंडर में है, यानी सुप्रीम कोर्ट का कोई केस है या आपका हाई कोर्ट का केस है मतलब राज्य सरकार के अंडर पे है, तो उसमें यदि किसी व्यक्ति को यदि आपका मृत्युदंड की सजा मिली है तो उस मृत्युदंड की सजा को कम कर सकता है। केंद्र सरकार के अंडर में तो केंद्र सरकार उसे लघुकृत कर सकता है, यदि आपका राज्य सरकार के अंडर में तो राज्य सरकार उसे लघुकृत कर सकता है। वही बताया गया है इसमें कि समुचित सरकार मृत्युदंड को लघुकृत कर सकता है। ठीक, अब धारा 55, धारा 55 में बताया गया है आजीवन कारावास। देखिए आजीवन कारावास का एक्चुअल डेफिनेशन क्या है या आजीवन कारावास से आप क्या समझते हैं? किसी व्यक्ति के अंतिम सांस तक उसे जेल में रखना, उसे कारागृह में रखना। ठीक, लेकिन देखिए अब किसी व्यक्ति को आपका आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई है, अब उसे सरकार उसे कम करना चाहती है तो सरकार इस आजीवन कारावास की सजा को कम कर सकता है, लेकिन 14 वर्ष से कम नहीं कर सकता। मतलब मान लीजिए किसी व्यक्ति को आजीवन कारावास की सजा हुई है तो सरकार यदि इस सजा को कम करना चाहता है तो ऐसे नहीं कि आजीवन कारावास की सजा को कम करके 2 साल या 3 साल कर दे। आजीवन कारावास की सजा को सरकार कम कर सकता है, लेकिन वो जो सजा है वो 14 साल से कम नहीं होना चाहिए। ठीक, यही बताया गया है, इंपॉर्टेंट है। इस दंडादेश को लघुकृत किया जा सकता है, लेकिन किसी भी कंडीशन पे इस आजीवन कारावास की सजा को लघुकृत आपके 14 वर्ष से कम नहीं किया जा सकता। यानी किसी व्यक्ति को यदि आपका आजीवन कारावास हुआ है तो उसके यदि सजा को यदि कोई आपकी सरकार कम कर रही है तो 14 वर्ष से कम नहीं कर सकती। यानी उसे उस दंडादेश को लघुकृत करने की दशा में भी उसे कम से कम 14 साल की सजा काटनी ही पड़ेगी। नेक्स्ट, आजीवन कारावास। देखिए ये तो था क्या लघुकरण, मतलब सजा को कम करना। अब ये बताया गया है आजीवन कारावास के बारे में कुछ एक्स्ट्रा, इसमें थोड़ा इसका डिटेलिंग है। ये एक्चुअली में है आपका फ्रैक्शन। फ्रैक्शन मतलब समझिएगा क्या होता है कि देखिए बहुत से धारा है, अभी 511 धारा है, 511 धाराओं में आपके अलग अलग अपराध के लिए अलग अलग प्रकार के सजा का प्रावधान है। तो वैसे ही बहुत से सेक्शन ऐसे हैं, जैसे क्या है, कुछ ऐसे सेक्शन है जैसे आपका रेप केस है, रेप केस में ही आपकी मृत्यु की सजा का प्रावधान है। वैसे ही आपके कई ऐसे अलग अलग सेक्शन है, कुछ ऐसे अपराध है जिसमें डायरेक्टली ये कोड यानी भारतीय दंड संहिता कहता है कि इस अपराध के लिए उस व्यक्ति को आजीवन कारावास की सजा होगी। यानी उस कंडीशन पर न्यायालय कुछ नहीं सोचेगा, कोर्ट में लिखा है कि इस व्यक्ति को इस अपराध के लिए आजीवन कारावास की सजा है। जैसे यहाँ पर रेप केस के लिए यदि मृत्यु की सजा है तो कोर्ट बिना सोचे समझे उसे मृत्यु की सजा देगा। वैसे ही कुछ सेक्शन ऐसे हैं जिसमें दिया गया है कि यदि ये अपराध कोई व्यक्ति करता है तो उसे आजीवन कारावास की सजा होगी, तो उस कंडीशन में भी उसे आजीवन कारावास की सजा होगी।
लेकिन देखिए यदि इस क्या बोला गया है, यदि कोई व्यक्ति अपराध करता है तो, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है ना कि यदि कोई व्यक्ति अपराध करना चाहे लेकिन अपराध हो ही ना। मतलब देखिए offence attempt but not committed, offence attempt but not committed, यानी कोई अपराध करने का कोशिश कर रहा है लेकिन वो अपराध पूरी तरीके से घटित हुआ ही ना हो। मतलब यदि कोई आपका दोषी है ही नहीं, मतलब वो क्राइम करने का कोशिश किया लेकिन वो क्राइम हुआ ही नहीं। एग्जाम्पल समझिएगा, मान लीजिए किसी के घर में कोई चोर घुसा, तिजोरी में उसको मालूम था कि तिजोरी में बहुत सारे पैसे हैं, तो वो तिजोरी में चोरी करने के लिए घुसा, मतलब एक घर में चोरी करने के लिए घुसा और उसने तिजोरी खोला, लेकिन तिजोरी में पैसे निकले ही नहीं, तिजोरी पूरी तरीके से खाली था। दोष कब कहलाता या वो अपराधी कब कहलाता? जब वो तिजोरी में रखे पैसे को चोरी कर लेता। लेकिन जब तिजोरी में पैसे ही नहीं थे तो वो किस प्रकार से अपराधी कहलाएगा? तो देखिए वही बोला है, offence attempt but not committed, ठीक, मतलब उसने क्राइम करने के उद्देश्य से ही घर में घुसा था, वो अपराध करने के उद्देश्य से घर में घुसा था, लेकिन वह अपराध कर नहीं पाया। तो इस कंडीशन में ऐसे नहीं है कि वो अपराध नहीं कर पाया यानी उसे लॉकर में से आपके पैसे नहीं मिले तो वो अपराधी नहीं कहलाएगा। इस कंडीशन में भी उसे सजा दिए जाने का प्रावधान है। वही बोल रहा है offence attempt but not committed, section number 57 important है, याद रखिएगा। धारा 57 में क्या बताया गया है कि जैसे किसी भी बहुत से धाराएं हैं, 511 धाराओं में अलग अलग धाराएं, आगे हम जैसे जैसे बढ़ेंगे तो आपको मालूम चलेगा कि किस किस धारा में आपके आजीवन कारावास की सजा का प्रावधान है। तो जैसे कोई एक अपराध कर रहा है और वो अपराध पूरा हुआ ही नहीं, तो उस कंडीशन पे यहाँ पे फ्रैक्शन के हिसाब से उसे दिया जाएगा। मतलब जैसे जिस आपके अपराध के लिए आजीवन कारावास की सजा है, लेकिन वो अपराध यदि घटित हुआ ही नहीं तो उस कंडीशन में उस व्यक्ति को आजीवन कारावास की सजा के बदले 20 साल की सजा होगी। मतलब सजा तो आजीवन कारावास का ही कहलाएगा वो, लेकिन अपराध घटित न होने के कारण उसे आजीवन कारावास यानी जिंदगी भर जेल में न रहते हुए उसे फ्रैक्शन के हिसाब से 20 साल के लिए जेल की सजा होगी। ठीक, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट में बताया गया है आपका कारावास, मतलब किस किस प्रकार के कारावास की दंड का प्रावधान है। देखिए तीन प्रकार के कारावास की सजा होती है, एक होता है कठोर, दूसरा होता है सादा, तीसरा होता है एकांत। कठोर कारावास, कठोर कारावास मतलब किसी व्यक्ति को आपका जेल हुआ लेकिन जो आपके कारावास की सजा हुई वो कठोर प्रकृति का है। कठोर प्रकृति का मतलब उसे फॉर एग्जांपल किसी व्यक्ति को 7 साल की सजा हुई लेकिन कठोर कारावास के 7 साल की सजा हुई, तो इसका मतलब क्या होता है कि वो व्यक्ति 7 साल जेल तो जाएगा ही, लेकिन उससे कठिन परिश्रम भी कराया जाएगा। कठिन परिश्रम मतलब पत्थर तुड़वाना है ना, आपका जेल में खाना बनवाना, ये होता है कठिन परिश्रम। मतलब उससे किसी प्रकार का पारिश्रमिक, उससे किसी प्रकार का श्रम लिया जाएगा। ठीक, आप देखे होंगे पिक्चर में भी देखे होंगे कि बहुत सारे जो आपके खतरनाक जो कैदी रहते हैं उन लोग से पत्थर तुड़वाए जाते हैं, तो वही होता है आपका कठोर कारावास।
सादा कारावास, जैसे किसी व्यक्ति को 7 साल के सादा कारावास की सजा सुनाई जाती है तो उसे बस जेल में रहना है, आराम से इंजॉय करेगा, जेल के अंदर रहेगा, बाहर आएगा, खाना वाना खाएगा, फिर से जेल के अंदर चले जाएगा। ये होता है आपका सादा कारावास। एकांत कारावास यानी किसी व्यक्ति को अकेले एक जेल के कमरे में रखना जिससे किसी भी बाहरी व्यक्ति से उसका कॉन्टेक्ट नहीं रहता, उसे जेल से बाहर ही नहीं निकलने दिया जाता, उसके बस खाने देने के लिए और थोड़ी बहुत उसकी जांच करने के लिए केवल जो आपके जेल में जो पुलिस तैनात रहते हैं केवल वही जा सकते हैं, उसके अलावा कोई अन्य कैदी ना ही उसके साथ रहेगा, ना ही उसे बाहर निकलने का परमिशन रहता है। ये रहता है आपका एकांत कारावास। ठीक, तो देखिए कठोर कारावास और सादा कारावास के बारे में बताया गया आपका सेक्शन 60 में, धारा 60 में बताया गया है आपके कठोर कारावास और सादा कारावास के बारे में, और एकांत कारावास के बारे में बताया गया है आपका सेक्शन 73 और 74, धारा 73 और 74 में। देखिए एकांत कारावास को समझिएगा। एकांत कारावास देखिए, सुप्रीम कोर्ट या कोई भी न्यायालय किसी भी व्यक्ति को आपका एकांत कारावास की सजा दे सकती है, लेकिन किसी भी कंडीशन पे अधिकतम 3 माह मैक्सिमम किसी व्यक्ति को कोई भी न्यायालय अधिक से अधिक 3 माह के लिए एकांत कारावास की सजा दे सकती है। ऐसा नहीं कि कोई व्यक्ति दोषी पाया गया तो उसे जिंदगी भर के लिए या 7 साल के लिए या 10 साल के लिए एकांत कारावास की सजा दे दे, ऐसा नहीं है। कोई व्यक्ति कितना ही बड़ा अपराध क्यों ना करे, उसे कम से मतलब उसे अधिक से अधिक 3 माह के लिए ही एकांत कारावास की सजा दी जा सकती है। ये किसमें बताया गया है? आपका सेक्शन 73 धारा 73 में बताया गया है। यानी किसी व्यक्ति को मैक्सिमम 3 माह के लिए ही एकांत कारावास की सजा हो सकती है। नेक्स्ट, अब मान लीजिए किसी व्यक्ति को 3 माह से कम समय के लिए ही आपका नॉर्मल आपका सजा दिया गया। देखिए क्या होता है कि यदि किसी न्यायालय ने सजा सुनाया कि एक व्यक्ति को आपका 6 माह की सजा सुनाई जाती है, जिसमें से 1 माह उसे आपका एकांत कारावास की सजा होगी, यानी 1 माह उसे एकांत कारावास रहना पड़ेगा और बाकी का 5 माह उसे नॉर्मल आपका कारावास में रहना पड़ेगा। अब समझिएगा, 3 माह, मान लीजिए किसी व्यक्ति को 3 माह से कम की सजा हो रही है, 3 माह से कम की सजा हो रही है, ठीक, तो उस कंडीशन में क्या होगा कि उस कंडीशन में एक बार में 14 दिन के लिए, देखिए मान लीजिए ऐसा है कि किसी व्यक्ति को 3 माह से कम की सजा हुई, मतलब समझ लीजिए 2 महीने की ही सजा हो रही है, तो 2 महीने का उसे जो कारावास हुआ तो 1 माह उसे एकांत कारावास हुआ और 1 माह उसे सादा कारावास हुआ, ठीक, तो मतलब ऐसे टोटल 2 माह का कारावास हुआ। तो ऐसा नहीं है कि 1 माह का यदि उसे एकांत कारावास हुआ तो पूरा का पूरा 1 महीने उसे अकेले किसी जेल के कमरे में रख दिया जाएगा, वैसा नहीं है। उसमें क्या बोला है कि एक बार में उसे 14 दिन के लिए ही एकांत कारावास में रखा जाएगा। मतलब एक बार में उसे पूरी की पूरी एकांत कारावास की सजा न दे करके उसे 14 दिन पहले बार में रखा जाएगा, फिर 14 दिन बाहर रखा जाएगा, फिर 14 दिन एकांत कारावास में रखा जाएगा, फिर 14 दिन आपका सादा कारावास रहेगा, फिर नेक्स्ट 14 दिन एकांत कारावास रहेगा। मतलब ऐसे बटे बटे हिस्से में उसे इसकी सजा मिलेगी। किसी व्यक्ति को ऐसे लंबे समय के लिए एक बार में ही एकांत कारावास के लिए नहीं भेजा जाएगा। ठीक, अब मान लीजिए 3 माह से अधिक के समय के लिए है। अब किसी व्यक्ति को समझ लीजिए अब 2 साल की सजा हुई है, जिसमें से 3 महीना उसे एकांत कारावास की सजा हुई है। क्यों? क्योंकि मैक्सिमम 3 महीने का ही है। ठीक, तो किसी व्यक्ति को 2 साल की सजा हुई है जिसमें से 3 माह वो एकांत कारावास की सजा एकांत कारावास में रहेगा। ठीक, तो उस कंडीशन में क्या होगा कि एक बार में 7 दिन, यानी 3 महीने का उसको एकांत कारावास हुआ है तो पहले एक सप्ताह वो एकांत कारावास में रहेगा, फिर नेक्स्ट एक सप्ताह वो सादा कारावास रहेगा, फिर नेक्स्ट एक सप्ताह एकांत कारावास रहेगा। मतलब मेरे बताने का मतलब समझिएगा कि किसी भी व्यक्ति को एक बार में पूरे लंबे समय के लिए एकांत कारावास में नहीं भेजा जा सकता, उसे ऐसे टुकड़ों में अलग अलग मतलब हिस्से में उसे ऐसे एकांत कारावास में भेजा जाएगा। कंडीशन समझिएगा, 3 माह से कम का समय है तो एक बार में 14 दिन के लिए, 3 माह से अधिक समय के लिए तो एक बार में 7 दिन के लिए उसे एकांत कारावास में भेजा जाएगा। और किसी भी व्यक्ति को 3 माह से अधिक का एकांत कारावास नहीं होगा। ठीक, देखिए अवधि। अब मान लीजिए किसी व्यक्ति को 6 माह से कम, मैंने क्या बताया, कारावास, ऐसा जैसे किसी व्यक्ति को एक साथ 2 प्रकार के भी सजा सुनाई जा सकती है। मतलब 6 महीने का उसको कारावास सुनाया जा रहा है, 6 महीने का कारावास सुनाया गया तो उसमें से 3 महीना उसका सादा कारावास रहेगा, 3 महीना एकांत कारावास रहेगा। एग्जाम्पल जो बता रहा हूँ समझिएगा उसको। मतलब सादा कारावास, एकांत कारावास या कठोर कारावास, एकांत कारावास, एक साथ 2 कारावास की सजा सुनाई जा सकती है। तो वही बताया गया है। मान लीजिए किसी व्यक्ति को 6 माह से कम के कारावास की सजा सुनाई गई है तो उसमें मैक्सिमम एक महीने के ही एकांत कारावास में उसको भेजा जा सकता है। अब किसी व्यक्ति को 6 माह से अधिक लेकिन से कम, 6 माह से अधिक लेकिन एक कम की सजा सुनाई गई है तो उसमें उस कंडीशन में व्यक्ति को मैक्सिमम 2 माह के एकांत कारावास में भेजा जा सकता है। अब उसके बाद आता है 1 वर्ष से अधिक, 1 वर्ष से अधिक मतलब 2 साल, 3 साल, 4 साल, ऐसे यदि किसी व्यक्ति को सजा सुनाई गई है तो उसमें मैक्सिमम 3 महीना, मतलब ये वाला मैक्सिमम 3 महीने के एकांत कारावास में ही उसे भेजा जा सकता है। लेकिन ऐसे एक बार में 7 दिन, एक बार में 14 दिन, ये सभी बातों का ध्यान रखना है। ठीक, देखिए इंपॉर्टेंट है, मान रहा हूँ कि थोड़ा हौच पौच हो रहा है लेकिन समझने की कोशिश कीजिएगा, इससे सरल तरीके से मैं नहीं समझा सकता, जो एग्जाम्पल देना चाह रहा हूँ उसे समझिएगा थोड़ा। ठीक, देखिए नेक्स्ट है कारावास प्लस जुर्माना, मतलब इसमें जुर्माना यानी पेनल्टी के बारे में बताया गया है, ये वाला जुर्माना। ठीक, देखिए इसमें क्या बताया गया है, सेक्शन नंबर 63, जिसमें रकम बताया गया है। रकम मतलब जुर्माने के रकम देने के लिए जो दायी है, जिस व्यक्ति पर पेनल्टी लगा है, ठीक, जिस व्यक्ति पर पेनल्टी लगा है वही उस रकम को देने के लिए दायी होगा, मतलब उस व्यक्ति के नाम पर ही वो जुर्माना जमा किया जाएगा। ठीक, नेक्स्ट है आपका सेक्शन नंबर 64, जिसमें जुर्माना न देने पर कारावास की सजा है। ठीक, मान लीजिए जैसे आप सभी सुने होंगे कि किसी व्यक्ति को 6 माह की सजा हुई और आपका 50,000 रुपये का जुर्माना हुआ। यदि 50,000 रुपये का जुर्माना वह नहीं देता है तो उसे 3 महीने का अतिरिक्त कारावास की सजा भोगना पड़ेगा। ऐसे टाइप का आप पेपर में कहीं ना कहीं पढ़ते होंगे, वही है। ठीक, मतलब किसी व्यक्ति को कारावास की सजा हुई है और कारावास की सजा हुई प्लस उसमें जुर्माना भी लगा, लेकिन जुर्माना न देने की स्थिति में यदि वह जुर्माने की राशि जमा नहीं करता है तो उस कंडीशन में उसे अतिरिक्त कारावास की सजा भोगनी पड़ेगी। अब देखिए नेक्स्ट धारा 65, जिसमें कारावास 1/4 से अधिक नहीं होगा। कारावास 1/4 से अधिक नहीं होगा का मतलब जैसे किसी व्यक्ति को मान लीजिए 1 साल की सजा हुई है और जुर्माना की राशि न दिए जाने के कंडीशन में उसे अतिरिक्त कारावास का प्रावधान है। अतिरिक्त कारावास का प्रावधान है मतलब अगर वो जुर्माने की राशि नहीं दे पाता है तो उस कंडीशन पर उसे अतिरिक्त कारावास की सजा सुनाई जाएगी, लेकिन वो कारावास की सजा जो उसे सुनाई गई कारावास की सजा से 1/4 से अधिक नहीं हो सकती। मतलब मान लीजिए किसी अपराध के लिए किसी व्यक्ति को 1 साल की सजा हुई और उस पर 50,000 रुपए का अतिरिक्त जुर्माना लगा, जुर्माने का राशि जमा नहीं करने की कंडीशन पे उसे अतिरिक्त कारावास की भी सजा होगी। तो उसे कारावास की सजा कितना है, 1 साल। 1 साल का कारावास का यदि उसे सजा है और वह जुर्माने की राशि नहीं दे पाता है तो उसे अतिरिक्त कारावास होगा। तो जो अतिरिक्त कारावास है वो 1/4 से अधिक नहीं होगा। मतलब 1 साल का 1/4 कितना हुआ, 4 महीना। ठीक, तो उसे अतिरिक्त 3 महीना। ठीक, तो 1 साल की सजा वो नॉर्मल कारावास करेगा, जुर्माना न दिए जाने की कंडीशन में 3 महीने का अतिरिक्त कारावास, मतलब ये 1 साल का 1/4 कारावास वो अतिरिक्त उसमें उसका सजा उसे भोगना पड़ेगा। ठीक, तो ये इतना है। अब ये तो हो गया कारावास प्लस जुर्माना, मतलब उसे जेल की भी सजा हुई और जुर्माना की राशि की भी जो पेनल्टी जो उसमें लगाई गई उसके बारे में था। अब मान लीजिए केवल किसी व्यक्ति पर जुर्माना लगाया जा रहा है, मतलब किसी व्यक्ति ने अपराध किया तो उसे जेल ना भेज करके उसे डायरेक्ट उस पर पेनल्टी लगाई जा रही है। छोटे छोटे अक्षरों में लिखा हूं, समझने की कोशिश कीजिएगा। किसी व्यक्ति ने कोई अपराध किया तो उसे यदि 50 रुपए से कम की यदि उस पर पेनल्टी लग रही है, सुनने में भला अजीब लग रहा है लेकिन लिखा यही है, यदि किसी व्यक्ति पे 50 रुपए से कम की पेनल्टी लगती है और 50 रुपए से कम की राशि की यदि उसे पेनल्टी लगी है और वो पेनल्टी की राशि जमा नहीं कर सकता तो उसे 2 महीने की सजा होगी। 100 रुपए से कम राशि की यदि पेनल्टी लगी है, 100 रुपए से कम राशि की यदि उस पर जुर्माना लगा है और वो जुर्माने की राशि जमा नहीं कर सकता तो उस कंडीशन में 4 माह की सजा होगी। और अन्य मतलब 100 रुपये से अधिक की राशि का यदि उसे पेनल्टी लगा है, 1000, 2000, 3000, यदि वह राशि जमा नहीं कर सकता तो उस कंडीशन पर उसे 6 माह की सजा होगी।
इंपॉर्टेंट है, इसमें कारावास प्लस जुर्माना है, मतलब उसे कारावास की भी सजा हुई है और जुर्माना की भी, उसे जुर्माना भी देना पड़ेगा। जुर्माना न देने की कंडीशन में अतिरिक्त कारावास होगा, और इसमें केवल जुर्माना है। यदि कोई व्यक्ति कोई अपराध करता है तो उसे जुर्माना देना पड़ेगा, यदि वह जुर्माना नहीं देता तो राशि के हिसाब से इसमें अलग अलग आपके समय अवधि के लिए उसे कारावास की सजा का प्रावधान है। ठीक, देखिए काफ़ी बड़ा टॉपिक है, मुझे समझाने में ही खुद ऐसा लग रहा है कि काफ़ी चीज़ें इधर से उधर हुई होगी। ठीक, समझने की कोशिश कीजिएगा, मेरे लिए भी नया है, लॉ के सब्जेक्ट है, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड सब्जेक्ट है। तो चलिए आज का वीडियो मैं यहीं समाप्त करता हूं। किसी प्रकार का डाउट हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।